Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे what is vostro account और साथ ही साथ ये भी समझेंगे how it can facilitate India-Russia trade. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर ये vostro account न्यूज में क्यों है। देखिए, Recently RBI ने टू इंडियन बैंक, एक है यूको बैंक और दूसरा है इंडसइंड बैंक को इंडिया रसिया के बीच जो ट्रेड पेमेंट सेटलमेंट होता है उसके लिए nine vostro account ओपन करने का अप्रूवल दे दिया है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है समझना कि आखिर ये vostro account होता क्या है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे आखिर ये vostro account होता क्या है, इसका मैकेनिज्म क्या होता है, ये कैसे फंक्शन करता है और साथ ही साथ ये भी समझेंगे how it can facilitate India-Russia trade को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम vostro account के विषय में समझते हैं। देखिए, vostro account को समझने से पहले जरा हम इसके बैकग्राउंड को समझते हैं कि आखिर आरबीआई ने vostro account को क्यों इंट्रोड्यूस किया है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है। ऐसी सिचुएशन में क्या है कि जितने भी वेस्टर्न नेशन हैं, खास करके मान लीजिए यूरोपियन नेशन हो, यूएसए हो, सभी ने रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगा रखे हैं, इकोनॉमिकली सैंक्शन लगा रखे हैं कि भाई वहाँ के जितने बैंक वगैरह हैं उनसे कोई पेमेंट नहीं लेगा या फिर जो ट्रेड वगैरह होंगे डॉलर में, पाउंड वगैरह में नहीं होंगे। तो ऐसी सिचुएशन में क्या हो रहा है कि रशिया के साथ जितने भी नेशंस हैं उनका ट्रेड प्रॉब्लम बढ़ता चला जा रहा है। इसी कंटेक्स्ट में देखिए इंडिया के लिए भी प्रॉब्लम हो रही है कि इंडिया चाह कर भी रशिया के साथ बहुत सारे ट्रेड नहीं कर पा रहा है, क्योंकि पेमेंट का जो सेटलमेंट हो वो कैसे होगा, क्योंकि ऑलरेडी सैंक्शन लगाया जा चुका है, ना आप डॉलर में पेमेंट कर सकते हो ना ही आप पाउंड में सेटलमेंट कर सकते हो। तो इसी सिचुएशन में आरबीआई को लगा कि भाई इंडियन जो मैकेनिज्म है उसे इंट्रोड्यूस किया जाए ताकि डॉलर पे जो डिपेंडेंसी हमारी ख़त्म हो सके और हम इंटरनेशनली ट्रेड में रूपी को एज ए पेमेंट सेटलमेंट के तौर पे यूज कर सकें। देखिए, इसके लिए आरबीआई ने vostro account मैकेनिज्म को इंट्रोड्यूस किया था जुलाई 2022 में, इसी को vostro account कहा जाता है। तो अब जरा हम समझते हैं कि ये vostro account क्या होता है, कैसे फंक्शन करता है। बैकग्राउंड तो हमने समझ लिया कि आरबीआई ने क्यों इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि आरबीआई चाहती है कि भाई जो हमारा डोमेस्टिक रुपीज है उसे इंटरनेशनली रिकॉग्निशन मिले, इंटरनेशनल जितना भी ट्रेड वगैरह होता है उसमें सेटलमेंट में हम रुपी को भी यूज कर सकें, क्योंकि करंट में क्या होता है हमारे हर चीज़ डॉलर में पे करते हैं, यूरो में पे करते हैं, तो ऐसे में जो हमारा फॉरेक्स रिजर्व भी होता है वो भी कम होता चला जाता है। तो ओवरऑल देखिए क्या होता है कि जो हमारी मनी की वैल्यू है करंट सिनेरियो में वो कम होते चली जा रही है। जैसा कि हम हाल फिलहाल में देख भी रहे हैं कि डॉलर के मुकाबले इंडिया की जो करेंसी है वो थोड़ा वीक होते चले जा रही है, पैसे का भाव अस्सी रुपये नब्बे रुपये तक चला जा रहा है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स थी उसे सॉर्ट आउट करने के लिए आरबीआई ने vostro account सिस्टम को, मैकेनिज्म को इंट्रोड्यूस किया था। अब जरा हम समझते हैं कि ये vostro account होता क्या है, कैसे फंक्शन करता है। देखिए, vostro account की अगर हम बात करें तो देखिए vostro account को समझने से पहले जरा हम vostro वर्ड जो है उसकी मीनिंग को समझते हैं। देखिए, vostro की अगर मीनिंग की बात करें तो vostro एक लैटिन वर्ड है और जिसका मीनिंग होता है तुम्हारा, मीन्स योर्स। तुम्हारा मीन्स तुम्हारे बिहाफ पर कोई अगर कोई काम करता है तो उसे vostro कहा जाएगा, मीन्स तुम्हारे बिहाफ पर कोई अकाउंट खोला जा रहा है तो उसे vostro account कहा जाएगा। इसको जरा ऐसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि रसिया की एक बैंक है सुबेर बैंक, जो रशियन गवर्नमेंट के लिए काम कर रही है। मान लीजिए इंडियन बैंक है, यूको बैंक, यूको बैंक को अप्रूवल भी मिला है vostro account खोलने का। तो ऐसे सिचुएशन में आप समझिए कि मान लीजिए कि सुबेर बैंक जो है इंडिया में ट्रेड करना चाहती है, बिजनेस करना चाहती है, बट इंडिया में इसका कोई ब्रांच नहीं है और ना ही कोई अकाउंट है यहाँ पर, और यहाँ पर पेमेंट लेना है इनको सुबेर बैंक को अपने अकाउंट में। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करेंगे कि भाई ये यूको बैंक से कॉन्टेक्ट करेंगे और बोलेंगे भाई आप अपने यहाँ पर एक्स वाई जेड नाम का कोई एक अकाउंट खोल दो जिसको हम vostro account कहेंगे, क्योंकि vostro मीन्स यूको बैंक क्या कहेगी कि तुम्हारे बिहाफ पर, मीन्स vostro account क्या हो रहा है, सुबेर बैंक के बिहाफ पर यूको बैंक अकाउंट खोल रही है, मीन्स यूको बैंक के लिए क्या होगा, ये vostro account होगा। बट जो सुबेर बैंक है उनके लिए क्या होगा, उनका तो हमारा बैंक हुआ, तुम्हारा नहीं हुआ, तो वो क्या कहेंगे कि ये nostro बैंक है। तो ये nostro और vostro कॉन्सेप्ट आप समझिए कि nostro मतलब हमारा और vostro मतलब तुम्हारा। तो यूको बैंक क्या कर रही है, सुबेर बैंक के लिए vostro account खोल रही है, और जो सुबेर बैंक के लिए यूको बैंक क्या कर रही है, nostro account खोल रही है। तो इसमें थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना है, ओवरऑल समझिए कि यूको बैंक vostro account खोल रही है सुबेर बैंक के बिहाफ पर। तो अब जो ट्रेड वगैरह होंगे ये इसी vostro account, जो इंडियन vostro account की बात की जा रही है, रूपी vostro account की बात की जा रही है, इसी में ट्रेड होंगे। ये कैसे होगा, मैकेनिज्म कैसे होगा, इसको जरा हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। देखिए बेसिकली इसमें क्या होगा, मान लीजिए कि इंडिया और रशिया के बीच में ट्रेड होना है, करंट सिनेरियो में नहीं हो पा रहा है क्योंकि डॉलर पेमेंट नहीं हो पा रहा है, यूरोप में पेमेंट नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में समझिए कि मान लीजिए इंडिया का कोई इंपोर्टर है, मान लीजिए कोई एक्स वाई जेड कंपनी है, वो रशियन किसी कंपनी से भाई क्रूड ऑयल इंपोर्ट करना चाहती है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि मान लीजिए ए बी सी कंपनी है रशिया की और इन्हें एक्सपोर्ट करना है इंडियन लोगों को crude oil X Y Z company को, तो जो पेमेंट का सेटलमेंट होगा ये कैसे होगा, तो यहाँ पर काम आएगा ये vostro account जिसकी हम बात कर रहे थे अभी तक। vostro account में क्या है, ऑलरेडी रशिया की बैंक का अकाउंट है यहाँ पर। तो जो मान लीजिए रशियन कंपनी है एबीसी, वो बोलेगी कि भाई कि आपने जो इंपोर्ट किया है उसका जो पेमेंट है आप यहाँ पर जो vostro account था वहाँ पर पेमेंट जमा करा दीजिए। मान लीजिए कि हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का ट्रांजेक्शन हुआ, हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का जो इंडियन कंपनी है एक्स वाई जेड कंपनी, उसने यहाँ से क्रूड ऑयल इंपोर्ट किया है तो उनको पेमेंट करना है हंड्रेड करोड़ रुपीज़। तो उन्होंने क्या किया, इस vostro account में पैसा जमा करा दिया। तो अब बात आती है कि ये सुबेर बैंक वालों को पैसा मिलेगा कैसे, तो भाई एक तो मामला ये है कि या तो यूको बैंक बोलेगा कि इसमें जो अब हमारा जो टैक्स वगैरह हम कट करके आपको पेमेंट कर देंगे, वापस कर देंगे, तो फिर मुद्दा वही आएगा कि पेमेंट होगा कैसे। तो दूसरा सिनेरियो में क्या होगा कि ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो रशियन कंपनी है उन्हें सिर्फ एक्सपोर्ट ही करना है, हो सकता है रशिया किसी कंपनी को इम्पोर्ट भी करना हो। मान लीजिए जब इंडिया से उन्हें कुछ इंपोर्ट करना है तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, इन्हें पेमेंट करना होगा। तो अब ये पेमेंट कहाँ से करेंगे, पेमेंट ये कर सकते हैं इसी vostro account से कि कोई इसी vostro account में ऑलरेडी हंड्रेड करोड़ रुपीज़ जमा है रशियन गवर्नमेंट की, तो क्या बोलेंगे कि भाई मान लीजिए सेवेंटी करोड़ रुपीज़ का कोई पेमेंट लिया इन्होंने, इन्हें देना है इंडियन गवर्नमेंट को, तो ये क्या बोले कि यहाँ पर आप जो हंड्रेड करोड़ रुपीज़ थे इसी में से डिडक्ट कर लो सेवेंटी करोड़ रुपीज़ और हमारा पेमेंट हो गया। तो ओवरऑल क्या हुआ, इंडियन कंपनी ने जो इंपोर्ट किया उसके लिए पेमेंट कहाँ जमा किया, vostro account में। और रशियन कंपनी ने जो मान लीजिए इंपोर्ट किया उसका पेमेंट कैसे किया उन्होंने, उसी vostro account से जहाँ पर ऑलरेडी उनका पैसा जमा था, उन्होंने कहा कि भाई यहीं से पैसा डिडक्ट कर लो। तो इस तरीके से पूरा का पूरा ये vostro account जो मैकेनिज्म है फंक्शन करता है। ऐसे सिचुएशन में क्या हुआ कि ना डॉलर पे डिपेंडेंसी पड़ी हमारी, ना यूरो की जरूरत पड़ी। यहाँ पर पेमेंट क्या हुआ, पेमेंट का पूरा का पूरा सिस्टम हो गया इंडियन रुपीज में, क्योंकि पैसा जमा कहाँ था vostro account में, इंडियन रुपी में ही तो था। तो इस सिचुएशन को ही हम vostro account कर रहे हैं, इसी मैकेनिज्म को vostro account कहा जा रहा है। और इसी को यूज करके इंडिया और रसिया जो है अपने रिलेशन को, अपने ट्रेड को और आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। तो अब जरा हम समझते हैं कि आखिर जो इंडिया और रसिया का जो ट्रेड है उसको कैसे फैसिलिटेट करेगा। एग्जाम्पल्स हम समझ सकते थे, हमने समझा कि जो ऑलरेडी क्या है, जो सैंक्शन है रसिया के ऊपर, जितने भी वेस्टर्न नेशन हैं, खास करके यूएस हो गया, यूरोपियन नेशन हो गया, जो डॉलर वगैरह पर सैंक्शन लगा चुके हैं, वहाँ के बैंक पर सैंक्शन लगा चुके हैं। तो अब क्या होगा कि यहाँ पर जो सैंक्शन है उसे सॉर्ट आउट किया जा सकेगा, बाईपास किया जा सकेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई इंडियन गवर्नमेंट को पेमेंट करना है तो उन्हें डॉलर की ज़रूरत हो, यूरो की ज़रूरत हो। तो जितने भी सैंक्शन है उसको दरकिनार करते हुए इंडियन गवर्नमेंट क्या कर सकती है, रसिया के साथ ट्रेड कर सकती है, आसानी से ट्रेड कर सकती है, क्योंकि मैकेनिज्म एक डेवलप हो चुका है पेमेंट का, हमें किसी की डिपेंडेंसी की ज़रूरत नहीं है। जो अभी तक हमारा डिपेंडेंसी था डॉलर पे, इसमें क्या होता था कि भाई आए दिन यूएसए बोलते थे कि भाई आप यहाँ पर कोई पेमेंट नहीं कर सकते हो, इस किसी तरह का कोई सामान नहीं खरीद सकते हो। हमेशा ही आपने देखा होगा कि यूएसए कहता है कि भाई आप रसिया से फलाना फलाना X Y Z fighter plane नहीं खरीद सकते, कोई मिसाइल सिस्टम नहीं खरीद सकते। तो सबसे बड़ा मुद्दा यही था, डॉलर में पेमेंट होता था ना, तो पेमेंट का मुद्दा था कि पेमेंट कैसे होगा, जब उन्होंने सैंक्शन लगा दिया तो आप पेमेंट ही नहीं कर सकोगे, आज जहाँ पेमेंट ही नहीं होगा तो वहाँ पर ट्रेड ही नहीं होगा। तो ऐसी सिचुएशन में जो डिपेंडेंसी थी डॉलर पे वो ख़त्म हो जाएगी। अब आने वाले दिनों में क्या होगा कि जो ट्रेड वगैरह होगा इंडियन vostro account से हो जाएगा, इंडियन रुपी जो vostro account की हम बात कर रहे हैं उसके माध्यम से हो जाएगा। तो जो ट्रेड है हमारा वो और ज़्यादा फैसिलिटेट हो जाएगा, आसान हो जाएगा। और साथ ही साथ देखिए दूसरा पॉइंट क्या है कि जो इंडिया और रसिया के बीच में क्या ट्रेड हो रहा है, क्या नहीं होगा या क्या होना चाहिए, वो डिसाइड कौन करेगा, ये दोनों नेशन मिलकर बैठ के करेंगे। यहाँ पर अभी तक कौन डिसाइड कर रहा था, यूएसए डिसाइड करने लग रहा था, क्योंकि जो पेमेंट का मोड था उनके माध्यम से होता था। तो वो जो चाहते थे वही कभी-कभी क्या होता था, इंडियन गवर्नमेंट को या रशियन गवर्नमेंट को भी उन्हें फॉलो करना पड़ता था। और मुद्दा जो था ये सिर्फ और सिर्फ पेमेंट का था, जो पेमेंट का सेटलमेंट था वो कैसे हो उसी पर डिपेंड करता था। तो इस तरह की जो डिपेंडेंसी थी वो ख़त्म हो जाएगी। तो आने वाले दिनों में रसिया के साथ तो जो हमारा ट्रेड है वो बढ़ेगा ही, इसी को यूज करके जो हम vostro account की बात कर रहे हैं उसको यूज करके इंडियन गवर्नमेंट दूसरे नेशन के साथ भी, जहाँ पर भी मान लीजिए कोई यूरोपियन नेशन या यूएसए सैंक्शन वगैरह लगाते हैं, तो वहाँ पर भी इसको यूज करके अपने ट्रेड को आगे बढ़ा सकती है। अब बात आती है कि इंडिया को क्या फ़ायदा। देखिए इंडिया को फ़ायदा देखिए बेसिकली क्या है, अभी तक हमारी जो क्या है, जो डॉलर के मुकाबले हम रुपए की बात करते हैं, हमारी रुपी जो है डोमेस्टिक रुपी, उसे इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा रिकॉग्निशन नहीं मिला हुआ है। ऐसी सिचुएशन में क्या है कि अब मार्केट में ये जो इंटरनेशनली मार्केट है जहाँ पर ट्रेड हो रहा है वहाँ पर डॉलर के साथ साथ जो हमारी इंडियन रुपी है उसे भी रिकॉग्निशन मिलेगा, उन्हें भी इंटरनेशनल ट्रेड में इसे माना जाएगा कि भाई जो इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है उसमें सेटलमेंट रुपी में भी हो सकता है, तो हम क्यों डॉलर के पास जाएं या फिर यूरो वगैरह के पास जाएं। तो इंटरनेशनली भी हमारे पास क्या होगा, डोमेस्टिक जो रुपी हमें रिकॉग्निशन मिलेगा। आने वाले दिनों में हमारी जो ट्रेड डेफिसिट वगैरह है वो सारी चीज़ें दूर हो सकेंगी, हमारे रुपी को रिकॉग्निशन मिलेगा। इससे वर्ल्ड वाइड जो हमारा पावर है, इकोनॉमिकली पावर खास करके, वो और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.